ओम स्री गनी साइनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 अक्टूबर मंगलवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों आज आपकी वित्य इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ती के आवसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्थे में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तों आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददिगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा दहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आज आप बच कर चलें आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक सायता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगडे हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते है आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए काम्याबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्धिस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे पैड़नाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयुग प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बड़ेगा आपको परिवार की जरूतों को ध्यान में रख कर कार्य करना होगा जो कही बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तों साती सात कोई खास सौधा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट के इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कठिन परिश्रम से सभी कर रहे आपके पूरे होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में सावधानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है समवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवशक रकता है संसादनों पर खर्च होने से मांसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है देना परिशानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चिर्चड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुँचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परखें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कले होने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदूर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्क है आपके प्रियास से इस्तितिया अनुकूल हो सकती हैं आप अपने रिष्टे को नई रचनात मक्ता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकर्शन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनर करना ही सर्व था उचित होगा साथ इसा दोस्तो आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा लाब दिन शाबित होने वाला है दोस्तों इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात करेंते हैं जब कव साय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और कारे छेत्र में सफलता मिलेगी हालाकि कारे भार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदाएक सिद्ध होंगी साथी साथ आज आपको धन प्राप्ति के भी अनेक ववसरों की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन बहुत प्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ मेडिकल से जोड़े छात्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है नवक्यी केनने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफी मिला जुला रहने वाला है जिसका आप लंबे समय से इंदजार कर रहे थे दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त काफी रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्त को लेकर बिल्कुल भी चिंतित होने की कोई आवशक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उर्जावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा साथी साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद शिरी राम लिखी लाल रंग की दोहजा जिया दोस्तों आपको लाल रंग की दोहजा लेनी हैं जिस पर प्रभू शिरी राम का नाम लिखा ह इसके बाद आप इस द्वजा को भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाकर भगवान बजरंग बली जी को चड़ा देए और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे और आपको ऐसा करने से सीग रही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारने बहुत आसानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अबस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद